हेलो गैज, वेलकम टू एडू अंपुरन मैं हूँ आपका दोस्त अश्वीनिकुमार और मैं आज की इस वीडियो में जारखन के करेंट अफेर्स से जितने भी महत्तुपूर्ण प्रश्ण बन सकते हैं वो आपके सामने लेकर आ रहा हूं यह सेट नमबर थ्री है सेट नमबर वन और सेट नमबर टू और अप्लोड किये जा चुके हैं तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब टू एडू अंपुरन दोस्तों करेंट अफेर्स से कोस्टेंस इन जेनरल हर तरह के एक्जामनेशन्स में पूछे जाते हैं च उसमें करेंट अफेर्स से कोस्टेंस आएंगे ही आएंगे तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए और करेंट अफेर्स की तयारी करते रहिए आईए आज के पहले प्रशन पर चलते हैं जारखंड के किस साहितिकार को जारखंड रत्न सम्मान से सम्मानित किया जाएगा त option A पूजा शुकला तो अगले प्रशन पर चलते हैं भामा शाह सम्मान से किसे सम्मानित किया गया तो आपके option option A डॉक्टर आनंद कुमार ठाकुर option B सौरव निलेस option C डॉक्टर रामदेव गुपता या फिर यह भी जानना चाहिए कि भामा साह कौन थे तो भामा साह जो है भामा साह एक दानवीर थे जो महराना प्रताप को अपना सारा जमा पूंजी जो है वो दान कर दिये थे ताकि महाराना प्रताप फिर से अपनी सियना को संगठित कर सके ठीक है तो यह है भामासा दोस्तों एक इंपोर्टेंट अपडेट भी आप लोगों के लिए वैसे एस्पिरेंट्स वैसे दोस्त जो की वीडियो नहीं देख पाते हैं आडियो सुन सकते हैं बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो काम करते हैं ट्रैवल करते हैं वर्किंग हैं तो उन लोगों के पास इतना समय ने रहत किये जा रहे हैं जार्खन के current affairs के सारे sets जो है वो जिस तरह से add one current channel में video upload किया जा रहा है उसी तरह से खबरी एप में इसका audio upload किया जा रहा है नीचे इस video के description box में इसका link दिया हुआ है आप उस link का use करके same video जो अभी का जो video है उसका audio सुन सकते हैं और उसका lab उठा सकते हैं तो वैसे दोस्स जो वीडियो नहीं सुन सकते हैं वो audio सुनके भी अपनी current affairs की तयारी कर सकते है ठीक है चलिए अगले प्रेशन पर चलते हैं अगला प्रेशन है जार्खन ओलंपिक प्रेशन द्वारा बेस्ट एथलीट महिला का पुरुसकार से किसे सम्मानित किया जाएगा तो आपके option है option a जनसिता करकेटा option b मधुमीता कुमारी option c होलिका मरांडी या फिर option d अदम होरो इसका correct answer हो जाएगा option B मधुमीता कुमारी मधुमीता कुमारी को best athlete महिला का पुरुषकार से सम्मानित किया जाएगा ठीक है अगला प्रश्ण है कविता संग्रा आईना मश्रूप है कि लेखक कौन है तो आपके option है option A प्रकास कुमार option B निखिल कुमार option C अभय दूबे या फिर option D अर्चना मिंज तिसका correct answer हो जाएगा option A प्रकास कुमार अगला प्रश्ण है जार्खंड से किसे फिल्म दे वाइट टाइगर के लिए बाफटा अवार्ड में बेस्ट लीड अक्टर के लिए नोमिनेट किया गया है तो आपके option है option A आदर्स गौरो option B निखिल कुमार option C अभय दूबे या फिर option D निशान्त गौरो तिसका correct answer हो जाएगा option A आदर्स गौरो अगला प्रशन है तारणी कुमारी हाल ही में चर्चा में रही ये किस खेल से संबंदित हैं तारणी कुमारी who was in the news recently is related to which sport तो आपके options है option A होकी, option B तीरंदाजी, option C मुक्यबाजी या फिर option D कबड़ी तो इसका correct answer हो जाएगा option A होकी तारणी कुमारी होकी से related है होकी खेल से संबंदित है अगला प्रशन है जारखंड के किस सांसद को तीसरी बार सांसद रतन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है तो आपके option है option A निशीकांद दूबे, option B अरजुन मुंडा, option C अनपूर्णा देवी या फिर option D सुदेश महतो तो इसका correct answer हो जाएगा option A निशीकांद दूबे, अगला प्रशन है फिल्म जगत में उलेखनिय कारे के लिए राष्ट्री सेवा सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है किस चीज में तो फिल्म जगत में उलेखनिय कारे करने के लिए अगला प्रशन है मैं बाग हूँ, पुस्तक के लेखक कौन है, who is the author of the book मैं बाग हूँ तो आपके option है, option A प्रदीप कुमार, option B महेश्वरनात, option C नवदीप कौर या फिर option B सुरेश राम तो इसका correct answer हो जाएगा, option A प्रदीप कुमार अगला प्रशन है, राजपाल द्रौपदी मुर्मु द्वारा, उराओं लोग गीतों में नारी का चित्रन, पुस्तक का लोग कारपन की है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? आपके option है, option A संदीप मुरारका, option B जनसिता करकेटा, option C विजय कुमार महतो या फिर option D सुरेश राम तो इसका correct answer हो जाएगा, option C विजय कुमार महतो अगला प्रशन है, हाल ही में विमोचित पुस्तक, विजुल डिक्सिनरी आफ योग, पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपके option है, option A, डॉक्टर आनंद कुमार ठाकूर, option B, सौरव निलेश, option C, A और B दोनों, या फिर option D, संदीप मुरारका, जिसका correct answer हो जाएगा, option C, A और B दोनों यानि कि डॉक्टर आनंद कुमार ठाकूर, और सौरव निलेश के द्वारा, विजुल डिक्सिनरी आफ योग, नामक पुस्तक को विमोचित किया गया है, ठीक है? अगला प्रश्ण है, आली में साहित्यकार, एवं भाषा विद, डॉक्टर भूनेश्वर अनुच का निधन हो गया, वो किस भाषा के शाहित्यकार थे? दोस्तों, जो भी नागपूरी लिए हुए होंगे, जिनका भी लैंग्विज पेपर नागपूरी होगा, उन्हें बहुत अच्छे तरीके से पता होगा, कि डॉक्टर भूनेश्वर अनुच कौन है? तो आप लोग बहुत अच्छे तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं, हलाकि ऑप्शन मैं आपको बतला देता हूँ, ऑप्शन ए, पुरठा, ऑप्शन B, संथाली, ऑप्शन C, नागपूरी, या फिर ऑप्शन D, हिंदी, जिसका करेक्ट अंसर हो जाएगा, ऑप्शन C, ना पुरी भाषा के साहित्यकार और भाषा विध्य, अगला प्रशन है, परमवीर चक्र विजेता, अलबर्ट एकका की पत्नी का निधन हो गया है, उनकी पत्नी का क्या नाम था, तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन A, निर्मला एकका, ऑप्शन B, बुधनी एकका, ऑप्शन C, बलमदीना एकका, या फिर ऑप्शन D, सुमती एकका, तो आप इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा, ऑप्शन C, बलमदीना एकका, बलमदीना एकका जो था है, वो जो परमवीर चक्र विजेता, अलबर्ट एकका जो था है, 1971 के वार में, परमवीर एकका ने, एक महत्वपूर् क्या है, ये question पूछा गया, तो उनकी पत्मी का नाम था, बलमदीना एकका, अगला प्रशन है, Samuel गुडिया का निधन हो गया है, वो निम्न में से किस से सम्मंदित थे, तो आपके option है, option A, जार्खंड आंदोलनकारी, option B, जार्खंड राज्य, अल्प संख्यक, आयोग की उ जार्खंड की आंदोलनकारी थी, और वो जार्खंड राज्य, अल्प संख्यक, आयोग की उपाध्यक्षा भी थी, ठीक है, अगला प्रशन है, पूर्व खिलाडी, महावीर प्रसाद का निधन हो गया, वे किस खेल से सम्मंद रखते थे, तो आपके option है, option A, फुटबॉल option B, होकी, option C, बैडमिंटन, या फिर option D, तीरंदाजी, तो इसका correct answer हो जाएगा, option A, फुटबॉल, महावीर प्रसाद जो थे, वो फुटबॉल खेल से सम्मंद रखते, अगला प्रशन है, जार्खंड से किनका चयन, गूगल के summer of code 2021 में हुआ है, तो आपके option है, option A, सुभम सुभम राज, option B, रिशप कुमार, option C, अवनी सिनह, या फिर option D, अशरफी हैदर, तो इसका correct answer हो जाएगा, option A, सुभम राज, जार्खंड से सुभम राज का जो चयन है, वो गूगल के summer of code 2021 में हुआ है, अगला प्रशन है, जार्खंड से किनका चयन, ग्लोब लिंक रिसर् internship award के लिए हुआ है, तो आपके option है, option A, इनशिता स्रेष्ट, option B, रिशप कुमार, option C, अवनी सिनह, या फिर option D, संजीता कुमारी, तो आपके, इसका correct answer होगा, option A, इनशिता स्रेष्ट, इनशिता स्रेष्ट जो है, इनका चयन, ग्लोब लिंक रिसर्च इनशिता स्रेष्ट पर लिखी जीवनी है, आपके options है, option A, बाबुलाल मरांडी, option B, सिबु सोरेन, option C, सर्यू राय, या फिर option D, जो बामानजी, इसका correct answer हो जाएगा, option C, सर्यू राय, the people's leader नाम का जो बुक है, वो सर्यू राय के जीवनी पर है, ठीक है, अगला प्रशना है, जारखंट से किस sensor board का सदस्य मनोनित किया गया है, who has been nominated as a member of the sensor board from जारखंट, तो आपके option है, option A, अनिल गुपता, option B, घेमंत सोरेन, option C, कल्यानी कुमारी, या फिर option D, राकेश सिन्ह, तो इसका correct answer हो जाएगा, option C, कल्यानी कुमारी, कल्यानी कुमारी को जारखंट से sensor board का सदस्य मनोनित किया गया है, sensor board क्या होता है, फिल्म का जो प्रमान पत्र दिया जाता है, उसका सदस्य है, कल्यानी कुमारी, जो की जारखंट से इनका नाम भी मनोनित किया गया है, जो भी फिल्म बनती है, उसमें censorship लगेगा, कितना movie को दिखलाना चाहिए, यह सारा काम sensor board का होता है, ठीक है, त dr. गिरिधारी राम गोंचु का निधन हो गया है, वो किस भाषा के विद्वान थे, तो आपके option है, option A, खोरठा, option B, संथाली, option C, नागपूरी, या फिर option D, हिंदी, तो इसका correct answer हो जाएगा, option C, नागपूरी, अभी जो भी नागपूरी के student होंगे, वैसे aspirant, वैसे aspirant, जो नागपूरी language paper को चूज किये हैं, उन्हें बहुत अच्छे तरेकी से पता होगा, कि जारखन के जो लोग गीत हैं, इसका एक book भी आया है, dr. गिरिधारी राम गोंचु का, उसी के book से लोग अभी जारखन का लोग संगीत को पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो नागपूरी क ये भाशावित थे, और राची स्विध्याले के छेत्री वजन जाती भाशाविभाद के पूरे अध्यक्य थे, कौन थे, dr. गिरिधारी राम गोंचु, और वो किस भाशा के विद्वान थे, वो नागपूरी भाशा के विद्वान थे, दोस्तों, आज का वीडियो अब य वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, अपने सजेशन्स कॉमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और इसी तरह की वीडियो उस पाने के लिए एडव अंगपूरन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल की जैहिंद